अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे एक अनोखे एतराज़ पर। आप पहले एतराज़ सुने और देखें कि इस विषय पर ये भाई क्या कह रहे हैं।
तो पैगंबर मोहम्मद ने अपने शब्दों में, अपने वचनों में क्या कहा है जानिए। ये सही बुखारी हदीस है, बारह चौबीस है। इसका लिबास का जो बयान है उसका हदीस नंबर पांच सौ बानवे। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मुशरिकों की मुखालिफत करते हुए दाढ़ी छोड़ दो और मूछों को कतरवाओ। मुखालिफत मतलब मुशरिक जो मूर्ति पूजक होते हैं उनका विरोध करते हुए, उनके विरुद्ध खड़े होते हुए अपनी मूछों को मंडवा लो, केवल दाढ़ी रखो। मूछों को मंडवा लो, कौन कह रहे? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और किस लिए मुंडवाओ? कोई रीजन नहीं इसके पीछे, कोई तर्क नहीं है, केवल मुशरिकों की मुखालिफत करते हुए, उनका विरोध करते हुए। तो मुस्लिम जगत में कोई तर्क आदि का स्थान नहीं है।
ये बकरे की तरह होते हैं, बकरे की तरह लगते हैं।
अब आइए इस एतराज़ पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले ये बता दें कि इन्होंने हदीस का रेफरेंस गलत दिया है। इन्होंने हदीस नंबर पाँच सौ बानवे कहा है, जबकि वो हदीस नंबर पाँच हज़ार आठ सौ बानवे है। हदीस इस तरह से है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी तुम मुशरिकीन की मुखालिफत करो, दाढ़ी छोड़ दो और मोछें कतरवाओ। तो ये थी वो हदीस जिसकी तरफ उन्होंने इशारा किया था। उन्होंने शुरू में ये तर्जुमा तो ठीक किया कि मोछों को कतरवाओ, लेकिन फ़ौरन बाद कह रहे हैं यानी मूर्ति पूजा का विरोध करते हुए अपनी मोछों को मुड़वा लो, केवल दाढ़ी रखो। अब भला बताएं, एक तरफ खुद मोछें कतरवाने का तर्जुमा करते हैं और खुद को ही कंट्राडिक्ट करते हुए आगे कहते हैं कि मोछें मुड़वाओ, फिर सारा एतराज़ मोछ मोड़ने पर करते हैं, जबकि मोछ मोड़ने का हुक्म ना कुरान में है ना किसी हदीस में। फिर ऐसा एतराज़ करना ही बेकार हो जाता है। आप तो अपनी ही तरफ से एक बात कहकर उस पर एतराज़ कर रहे हैं, ना कि इस्लाम पर। फिर ये कहना कि मोछ काटने का हुक्म बगैर किसी रीज़न के है, इस्लाम में रीज़न या तर्क का कोई स्थान नहीं। तो हम ये बता दें कि सबसे ज़्यादा माकूल, आसान और रीज़नेबल मज़हब इस्लाम है। इस हदीस में ख़ुद एक रीज़न बताया गया है मोचे काटने का, वो ये कि मुशरिकीन की मुखालफत है, यानी जो चीज़ शिर्क करने वालों की ख़ास पहचान हो उससे बचना ज़रूरी है। उसी में से ये भी है कि मजूसी अपनी मोछें नहीं काटते थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोछ काटने का हुक्म दिया। अल्लाह की नज़र में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। अल्लाह ने सूरा नंबर चार आयत नंबर अड़तालीस में फरमाया, इन अल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा, यानी अल्लाह ताला शिर्क को कभी मुआफ़ नहीं करेगा, उसके अलावा जिस गुनाह को चाहे अपनी मर्जी से माफ़ कर दे। जाहिर सी बात है, अब सबसे ख़तरनाक गुनाह करने वालों की कोई ख़ास मजहबी चीज़ को अपनाने से मना करना बिल्कुल माकूल है। मसलन राइट विंग के लोग लेफ्ट के लोगों की मुखालफत करते हैं अपने हुलिये और स्लोगन में। दरअसल किसी के साथ मुशाबहत अख्तियार करना नफ्सियाती तौर पर कमज़ोर होने की दलील है। एक जो सबसे अहम रीज़न है और एक बच्चे की समझ में भी आसानी से आ जाता है, वो ये कि जिनके नाखून बड़े और मोछें बड़ी होती हैं वो खाने पीने की हर चीज़ को गंदा करके खाते पीते हैं, जिससे ना सिर्फ दूसरों को कराहत मालूम होती है बल्कि ख़ुद उनको मेडिकली नुकसान पहुंचता है। इसी तरह एक अहम रीज़न ये भी है कि नेचुरली एक इंसान की हैबिट होती है, यानी ये फितरी चीज़ है कि मोच काटी जाए। खुद एतराज़ करने वाला भाई भी अपनी मोछें काटे हुए है। आइए मोच के बारे में ज़रा तफसील इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जानें। कुरान हदीस में मोछें मुड़वाने या जड़ से उखाड़ने की बात कहीं नहीं है। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोछों को तराशना और काटना ही है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपनी मोछें तरशवाते थे, कभी मुड़वाई या जड़ से उखाड़ी नहीं है। सही बुखारी हदीस नंबर 5888 में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोच काटना पार्ट ऑफ नेचर है। इसी तरह बुखारी और मुस्लिम की एक और हदीस में है, बुखारी में हदीस नंबर 5891 है कि पांच चीज़ें इंसान की फितरत सलीमा के तकाजे और दीन फितरत के ख़ास अहकाम हैं। ख़तना, ज़ेर नाफ बालों की सफाई, मोछें तराशना, नाखून काटना और बगल के बाल उखाड़ना। बाज़ दूसरी हदीसों में इन चीज़ों को अंबिया और मुरसलीन की सुन्नत और उनका तरीक़ा बताया गया है, और चूँकि ये इंसानी फितरत के तकाजे हैं इसलिए होना भी यही चाहिए कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम का यही तरीक़ा और यही उनकी तालीम हो। उन सब में जो चीज़ मुश्तरक है वो तहारत और सफाई और पाकीज़गी है, जो बिलाशुबा इंसानी फितरत का तकाजा है। लिहाजा मोच के बाल काटना उमूर फितरत में से है, उन्हें बढ़ाना शरीयत में पसंदीदा नहीं है। रही बात मोच की, तो मोच का इस हद तक बढ़ जाना या इतनी बढ़ा कर रखना कि वो ऊपर के होंठों की लकीर से तजावुज़ कर जाए कि खाने पीने की अशिया में लग रही हो, यह शरान दुरुस्त नहीं है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 258 में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मोछें तरशवाने और नाखून लेने और बगल और ज़ेर नाफ की सफाई के सिलसिले में हमारे वास्ते हद मुकर्रर कर दी गई है कि 40 रोज़ से ज़्यादा ना छोड़ें। इसी तरह सुनने अबू दाऊद हदीस नंबर 188 में है हज़रत मुगीरा बिन शुबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि एक रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं भी मेहमान था। आपके पास भुने हुए पहलू का गोश्त लाया गया। आपने छुरी लेकर उसे काटना शुरू किया और मेरे लिए भी एक टुकड़ा उसमें से काटा। फिर बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए ताकि आपको नमाज की इत्तला दें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुरी रख दी और फरमाया, इसे क्या हुआ है, इसके हाथ खाक आलूद हों। और उनकी यानी मुगीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोछें लंबी थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मिसवाक रखकर तराश दूं, या फरमाया इन्हें मिसवाक पर रखकर तराश लो, यानी जो बाल होंठ पर आ जाएं और खाने पीने में दखल देने लगें उनको काटना सुन्नत है। प्यारे मित्रों, ये पूरी तफसील मोछ के मुताल्लिक मौजूद है कि मोछें क्यों तराशी जाती हैं या क्यों कटवाई जाती हैं। पूरी तफसील आपके सामने इस वीडियो में रखी गई। हम आपसे निवेदन करते हैं कि इस बात को समझें और इस्लाम पर गलत एतराज़ात से अपने आप को बचाने की कोशिश करें। और हम इस भाई से जो एतराज़ करते हैं उनसे गुजारिश करते हैं कि इस्लाम को करीब से पढ़ें और समझने की कोशिश करें। नफ़रत और तास्सुब से हट करके कुरान को तर्जुमे के साथ हिंदी में पढ़ें। हमें यकीन है कि ये हमारे क्रिएटर, हमारे परवरदिगार, हमारे रब की तरफ से हम इंसानों के लिए एक पैगाम है जिसे समझना ज़रूरी है। हम रब से निवेदन करते हैं, अल्लाह हम सबको सत्य मार्ग पर चला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।